मैं भाग्यलक्ष्मी बोल रही हूँ, केरल से, त्रिवेंद्रम।
जी बहन बोलिए।
हाँ, मुझे मुझे डिप्रेशन है, डिप्रेशन।
जी बहन, आपकी एज अभी कितनी है?
अ, मेरी फोर्टी है उम्र, फोर्टी।
फोर्टी है। त्रिवेंद्रम में हमारा एक औषधालय भी है, आप कुछ जरूरत पड़ी तो वैद्य को दिखाना, पर मैं कुछ बातें आपको बताऊंगा, आप ध्यान से सुनिए क्या क्या करना है आपको।
हाँ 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 हाँ
तो जैसे देखिए, आपकी आयु लगभग फोर्टी इयर्स है और आपको लगता है कि आप डिप्रेशन में हैं, परेशानी में हैं। आपको क्या क्या करना है बहन मैं बताता हूँ, आप ध्यान से सुन लीजिएगा।
हाँ
जो तांबा होता है ना, कॉपर,
हाँ हाँ हाँ, कॉपर, हाँ
कॉपर के बर्तन में आपको पानी रखना है रात को, अपने जहाँ सोते हैं आपके पास में पानी रखना है।
हाँ ओके, मैं वो पा, पानी पीती हूँ।
हाँ अब सुनो, पानी रखना है, सुबह उठ करके उस पानी को पीना है।
हाँ हाँ ओके।
तांबे के बर्तन के पानी से जो हमारे शरीर के काफ़ी जो टॉक्सिक्स हैं वो टॉक्सिक हैं वो निकल जाते हैं।
हाँ
और तांबे का बर्तन रखने से एक जो वहाँ का वातावरण है वो एक अलग तरह का हो जाता है, थोड़ा सा हल्का और सात्विकी हो जाता है।
ओके
सुबह उठ करके बहन आपको नियमित रूप से कम से कम पाँच मिनट भस्त्रिका, दस मिनट कपालभाति प्राणायाम और पंद्रह मिनट अनुलोम विलोम प्राणायाम, और एक भ्रामरी प्राणायाम होता है, इस तरह से आंख बंद करके
ओके हाँ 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 हम्म, हाँ हाँ
ये गूंजने वाला, ये कम से कम दस बार, और बैठ करके जैसे
हाँ हाँ
नाद में ये कम से कम दस बार, ये आपको डेली करना है सुबह।
हाँ हाँ मैं डेली करती हूँ मैम।
जी बहन, और ये सारे जितना मैं सीक्वेंस में बता रहा हूँ आपको करना है। इसके अतिरिक्त आपको सुबह थोड़ा सा शवासन और योग निद्रा, योग निद्रा के लिए स्वामी जी के कैसेट भी लगा सकते हैं, नहीं तो अपने आप कर सकते हैं।
हाँ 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 हाँ
ये दो आसन की क्रियाएं, इतना तो आपको योग में करना है।
हाँ
और इसमें सुबह या तो एक चम्मच बादाम रोगन आप दूध में डाल करके, और दो गोली मेधावटी सुबह, दो गोली मेधावटी शाम को, और भोजन के बाद में आपको लेना है सारस्वतारिष्ट और अश्वगंधारिष्ट, लिख लीजिए।
हम्म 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 हाँ ओके। हाँ हम्म ओ
ये दोनों को मिला करके दोनों की फोर टी स्पून यानी लगभग बीस एम एल, ten ten M L दोनों मेडिसिन, उतना ही थोड़ा पानी मिला करके खाने के बाद आपको लेना है।
हाँ हम्म हाँ ओके। हाँ
इतना कर लेना बहन, आप हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाएंगे और मेरी शुभकामनाएं हैं।
ओके, मुझे बहुत टेंशन आ रही है स्वामी जी, टेंशन।
जी बहन, वो हाँ टेंशन ठीक हो जाएगी बहन।
हाँ टेंशन आ रही है।
और जो भी परेशानियां हैं, जो भी परिस्थितियां हैं, थोड़ा सा आप पॉजिटिवली लेना शुरू करो, आप परेशान मत हुआ करो और सोचो कि बस परेशानी तो कुछ दिन के लिए है और हमको बहुत स्वस्थ होकर के रहना है।
ओके। हाँ हाँ हाँ
इस मानसिकता से आप जिएं और जो मैंने दवाई बताई वो आप कर लीजिएगा, आप ठीक हो जाएंगे, आप बिल्कुल चिंता मत करिए।
हाँ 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 हाँ।